नमस्कार मैं ब्रिज मोहन सूरी स्वागत कर रहा हूँ आपका ब्रिज मोहन सूरी चैनल में यूट्यूब चैनल ब्रिज मोहन सूरी आपका अपना चैनल है ये मेरे नाम से चैनल है प्रंदो ये आप सब का चैनल है तो आएए इस चैनल में आज हम आपको नया विशे दिखाते हैं एक ऐसा विशे जिसकी जानकरी लेकर आपका ग्यान बढ़ेगा आपका दिन अच्छा होगा और आपकी जिंदगी में आगे बढ़ने के संकेत मिलेंगे तो आएए शुरू करते हैं आज का विशे चार फरवरी 2019 को मोनी आमावस्या है सोमावती आमावस्या है आप सब जानते हैं आज आपने क्या करना है जो विशेश रूप से शक्तियों का आगमन आपकी तरफ हो चार लॉंग ले लीजिए अपने घर की चारो दिशाओं में रख दीजिए और फिर दो गंटे के बाद इन चारो लॉंग को उठा कर किसी सुनसान रास्ते में जैसा रास्ता मैं दिखा रहा हूँ ऐसा यहां किसी चुराहे में यहां किसी सुनसान रास्ते में यहां किसी चुराहे में जाकर फैंक दीजिए इससे आपको बहुत लाब मिलेगा बस इतना कीजिए एक विशेश परकार का लाब आपकी तरफ खिचा चला आएगा क्योंकि वाइब्रेशन की शक्तियां इस दिन बहुत अधिक भरसती है और वो वाइब्रेशन हमने लेनी है तो वाइब्रेशन का ही सारा खेल है ताकि पॉजटिव वाइब्रेशन हम असानी से ले सके तो ये सिंपल सा सदारन सा प्रयोगा पवश्य कीजिएगा इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए मैं ब्रिज मौन सूरी आप से इजाज़त चाहता हूँ यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं एक बार ही करना होता है तो हमारे वीडियो की नोटिफकेशन आपको लगातार मिलती रहती है यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो वटसेप पर कर सकते हैं परन्तु जवाब आपको पांच ये छे दिन के बाद ही मिलेगा यदि आप जनम पत्री दिखाना चाहते हैं तो आप वटसेप पर पूछ सकते हैं इसके लिए हम फीस लेते हैं जो हम गरीबों के कारियों में इस्तेमाल करते हैं ध्यान रखिएगा कि जब आप जनम पत्री भीजते हैं तो हम देखते हैं यदि उसमें कोई योग है तो समय लग जाता है। यदि योग नहीं है तो फिर अमिजेटली हम आपको बता देते हैं। प्रणतो यदि योग है गा है तो अच्छे डंग से देखकर ही बताते हैं। प्रणतो जनम पत्री देखने में 4 पांच दिन लग जाते हैं। और उसके पिर आपको बताया जाता है यदि उसमें योग है तो समय लगेगा ये आपको नोटिफिकेशन बेज दी जाती है कि समय लगेगा आप जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे ग्रह होते हैं आप ये भी जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे योग होते हैं हैं इन सब का समादान हमारी जनम पत्री में होता है जब हम जनम पत्री देखकर उपाई डूंडते हैं और आप लोग उन उपाईयों को करते हैं तो पूरी तरह से सब कुछ ठीक होने लगता है किसी तरह का कोई दुख नहीं रहता है तो हम मैं इजाज़त चाहूंगा और पना देहां लगके